सो वेल गाइज, आज हमारे साथ है यामाहा की mt15 का दो मॉडल 2022 और 2023, V2 और V3 कंपैरिजन करेंगे, दोनों में क्या डिफरेंस देखने को मिल जाएगी, क्या नए चेंजिंग देखने को मिलेंगे और सबसे बेस्ट बाइक 2023 में कौन सी साबित होने वाली है, 2022 मॉडल की या फिर 2023 मॉडल की। और एक गुड न्यूज़ मैं आपको दे दूं, अब तो करेंटली 2023 चल रहा है, बट mt15 के यामाहा कंपनी ने रिवील कर दिया है कि 2024 में इसका अपग्रेड वर्जन V4 भी बहुत ही जल्द लॉन्च होने वाला है। तो वीडियो में बने रहिएगा। चैनल में फर्स्ट टाइम विजिट किए तो भैया चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा, बेल आइकन को प्रेस जरूर करिएगा ताकि आपको अनदर वीडियो हमेशा देखने को मिलता रहे। तो without any wasting time let get start the video. Front section की अगर बात करें तो भाई देखो mt15 V2 की अगर बात करें तो इसका जो कलर कॉम्बिनेशन है ना वो आप अलग से देख सकते हो। इसमें भी आपका कलर कॉम्बिनेशन अलग देखने को मिलेगा, सेम it is interface देखने को मिलेगा, लेकिन आपको जो इंडिकेटर है दोनों का वो आपको चेंजिंग देखने को मिल जाएगा। इसमें आपको एलईडी वाला इंडिकेटर देखने को मिल जाएगा, छोटा सा देखने को मिलेगा, क्यूब सा, जो आपको अट्रैक्टिव भी लगता है और ये आपका थोड़ा सा हेवी टर्म में देखने को मिल जाता है। दोनों ही गाड़ी में आपको प्रोजेक्टर हेडलैम्प का ऑप्शन देखने को मिल जाता है, उसमें भी और इसमें भी, और ये इसके छोटे छोटे दो नयन मिल जाता है। लेकिन ये नयन में क्या है ना कि आपका पूरा ओरिजिनल नयन है और ये भैया ने हमारा इसको मॉडिफाई करवा दी, इसकी वजह से इसका कलर कॉम्बिनेशन आपको देखने को अलग मिल रहा है। हालांकि इसमें आपको प्रोजेक्टर हेडलैम्प दोनों में ही देखने को मिल जाता है, यूएसडी फॉग मिल जाता है, दोनों में ही आपको यूएसडी फॉग मिलेंगे जैसे आप करंटली देख रहे हो, दोनों में यूएसडी अपर साइड फॉग मिल जाएगा। फ्रंट चैनल एबीएस का ऑप्शन इसमें मिलेगा। V2 में आपको डुअल चैनल का एबीएस नहीं मिलता है, आपको इसमें सिंगल चैनल एबीएस का ही ऑप्शन मिल जाता है जिससे आप करंटली देख रहे हो। और आपका V3 वाले मॉडल में डुअल चैनल का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। और अगर आगे आगे सेक्शन की अगर बात करें तो भाई दोनों का एलोय व्हील्स का कलर आप देख सकते हो, गाड़ी का कलर्स देख सकते हो। टायर सेक्शन की अगर बात करें भाई एमआरएफ कंपनी का, इसमें आपको टायर मिल जाएगा V2 का 100 सेक्शन का टायर मिल जाएगा, अस्सी बाई सत्रह का टायर मिलेगा। और V3 की अगर बात करें तो उसमें भी आपको 100 सेक्शन अस्सी बाई सत्रह का टायर मिल जाएगा एमआरएफ कंपनी का विथ ट्यूबलेस के साथ। वाइपर्स के क्लिपर्स मिल जाते हैं, उसमें भी आपको वाइपर्स के क्लिपर्स मिलेंगे जो आपको कभी भी जर्क होने में, ब्रेक लगाने में कोई भी दिक्कत करने वाला नहीं है। दो सौ बिरासी एम एम का आपको फ्रंट चैनल डिस्क मिल जाएगा। ये जो आप डिस्प्ले देख रहे हो ये दो सौ बिरासी एम एम का, और इसमें भी आपको दो सौ बिरासी एम एम का डिस्प्ले देखने को मिल जाता है। सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ बात करें भाई तो ये क्या है, ये क्या है जो इसमें नहीं है, तो ऐसा कुछ नहीं है कि इसमें आपको पहले से फिटेड किया मिलता है। एक्चुअली क्या है कि जिसका बाइक है उसने इसको मॉडिफाई किया, इसकी वजह से इसका चेंजिंग देखने को मिल रहा है अदर लुक में। बात करें अदर प्रोफाइल के बारे में तो भाई इसका जो फ्यूल टैंक है ना वो सेम इट इज आपको देखने को मिल जाता है। फ्यूल टैंक में कोई चेंजिंग देखने को नहीं मिलेगा, लेकिन कलर आपको कॉम्बिनेशन देखने को मिल जाता है। यही आपका यामाहा का लोगो मिल जाएगा, mt15 का स्टिकर मिल जाएगा, ये आपका फ्रंट से एक छोटा सा जाली मिल जाता है जो आपको एयर को इंजन के पास ले जाता है और गाड़ी को कूलिंग करता है। और सेम इट इज़ प्रोफाइल उसमें भी आपको वी थ्री में देखने को मिल जाता है। mt15 का ब्रांडिंग मैट वाला आपको स्टील कलर का कॉम्बिनेशन वाला ग्राफिक्स मिल जाता है और इसमें भी आपको mt15 का वही सेम इट इज़ देखने को मिल जाता है। बात करें भाई ना सबसे इंपॉर्टेंट चीज दोनों गाड़ी के अगर इंजन के परफॉर्मेंस के बारे में, तो भाई दोनों ही गाड़ी में आपको 155 सीसी का single cylinder four stroke air and oil cool H O S C liquid cooled engine इसमें आपको मिल जाता है। 18.4 का पी एस का पावर जनरेट करके दे देती है और टॉर्क की अगर बात करें तो 14.1 एन एम का इसमें आपको टॉर्क जनरेट करके दे देती है। ग्राउंड क्लियरेंस भी आप देख सकते हो, ऐसा नहीं कि ग्राउंड क्लियरेंस इसमें आपको वी थ्री में ज़्यादा देखने को मिलेगा, सेवेंटीज लगेगा। एक्चुअली क्या है कि गाड़ी थोड़ी सी ऊपर है इसलिए आपको थोड़ा सा ज़्यादा ग्राउंड क्लियरेंस देखने को मिल जा रहा है। दोनों ही गाड़ी में आपको 170 एम एम का ग्राउंड क्लियरेंस देखने को मिल जाता है। बात करें अदर सेक्शन के बारे में, टू लीटर का फ्यूल टैंक आपको मिल जाता है। दोनों ही गाड़ी में आपको एफ आई इंजेक्टर वाला सिस्टम मिल जाता है, इसमें आपको कार्बोरेटर वाला सिस्टम नहीं मिलता। पीछे सेक्शन की अगर बात करें तो भाई देखो इसमें पिनियन हैंडल मिल जाता है सेमिटिज, और इसमें भी आपको पिनियन हैंडल सेमिटिज देखने को मिल जाएगा। साइड प्रोफाइल की बात करें तो देखो इसमें जो आपका साइलेंसर वाला एग्जॉस्ट है ना, चेकआउट करो किस तरह देखने को मिलता है, और सेम इट इज़ आपको इसी तरह इसमें भी देखने को मिल जाएगा। Brake pedal, adjustable pinion rider, footrest rider, ये सब सारा सेंसर आपको देखने को मिल जाता है और सेम इट इज़ इसमें भी आपको देखने को मिल जाता है। बात करें भाई रियर सेक्शन की ना, तो सबसे बड़ा चेंजिंग आपको वी थ्री में और वी टू में ये देखने को मिलेगा कि वी थ्री में अब आपको डुअल चैनल ABS का ऑप्शन देखने को मिल जाता है, बट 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 वी टू में आपको सिंगल चैनल ABS का ही ऑप्शन देखने को मिलता है। रियर टायर की अगर बात करें ना भाई तो एक सौ चालीस सत्रह का आपको एक सौ चालीस सत्तर का एम एम का आपको टायर मिलता है, और इसमें अगर बात करें तो सेवेंटी में भी आपको टायर देखने को मिल जाता है। सेक्शन वही है। रियर प्रोफाइल की बात करें तो भाई देखो इसका इंडिकेटर करंटली चेक कर, कर रहे हो, और इसका इंडिकेटर तो भाई ने खोल ही रखा, बट इसका इंडिकेटर आपको वी थ्री वाले मॉडल का देखने को मिल जाता है। रियर का जो सेक्शन है ना, सेम इट सेक्शन इसमें भी देखने को मिलता है, लेकिन इसने भाई ने अभी तो खोल रखा है, इसके बारे में अभी मैं क्या ही कहूँ। तो ये आपका साढ़े गार्ड मिल जाता है सेम इट इज़, वो भाई ये भी खोल रखा भाई ने, तो ऐसा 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 प्रोफाइल आपको देखने को मिल जाता है। सिक्स स्टेप गियर सिस्टम मिल जाएगा, मेन चीज़ साइड स्टैंड का टॉप सेंसर मिल जाएगा, इसमें भी सिक्स स्टेप गियर सिस्टम मिल जाएगा, साइड स्टैंड का टॉप सेंसर मिल जाएगा। अब बात करें भाई वी थ्री और वी टू की प्राइस कंपैरिजन के बारे में, तो भाई करंटली वी टू का प्राइस एक लाख पंचानवे हज़ार रुपया बोकारो स्टील सिटी झारखंड में मिल जाएगा, और ये आपका वी थ्री आपको दो लाख पाँच हज़ार में मिल जाएगा, यानी कि टेन थाउजेंड का डिफरेंट मिल जाएगा। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ बात करें भाई दोनों ही गाड़ी की टॉप स्पीड, तो टॉप स्पीड के बारे में अगर मैं बात करूं आपसे, वी थ्री वी थ्री मेरे भाई ने इसका टॉप स्पीड 155 तक तक क्लेम किया है। इसका एक वीडियो भी है, वो भी मैं लिंक में डाल दूंगा डिस्क्रिप्शन में, आप देख सकते हो। और ये आपका वी टू एक सौ पचास तक के रेंज में जाती है टॉप स्पीड।
We to के कंपेरिजन में वी थ्री का टॉप स्पीड आपको पाँच किलोमीटर का ज़्यादा देखने को मिलेगा स्पीड पाँच का। एफ फॉर एग्जांपल सबसे इंपॉर्टेंट इस गाड़ी की बात करें भाई माइलेज की तो भाई गाड़ी में आपको दोनों तरफ़ में दो दो माइलेज देखने को मिल जाएगा because we to और वी थ्री के मॉडल में। तो अगर आप नॉर्मली राइड कर रहे हो तो क्लेम है भाई 60 का माइलेज आप इजीली ले लोगे और रफली यूज़ कर रहे हो तो 50 टू 45 टू 50 के बीच में आपको माइलेज कहीं जाने वाला है एग्रेसिव कितने भी यूज़ करोगे तो। और सबसे खास बात मुझे इस गाड़ी की एक चीज़ और लगती है कि इसका जो ये सेक्शन देख रहे हो ना, ये रेगुलेटर वाला, इसमें भी वो सेक्शन आपको देखने को मिल जाता है। गाड़ी अगर ज़्यादा आप रन कर दी हो तो आपका ये रेगुलेटर ऑन हो जाएगा। उसके बाद क्या होगा ना, ये कूलेंट का ऑप्शन मिल रहा है। देखो ये कूलेंट का ऑप्शन है एक्चुअली हम दिखा देता हूँ, ये दोनों ही मॉडल में आपको देखने को मिलता है। तो कूलेंट क्या है ना कि आपके गाड़ी में कूलेंट डाल करके गाड़ी को इंजन को ठंडा किया जा सकता है, ये आपका प्रोसेस देखने को मिल जाता है। तो आप लोग बताइए वीडियो आप लोगों को कैसा लगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब करेगा, बेल आइकन को प्रेस करेगा। तो इसी तरह मैं और भी अनदर वीडियो आप लोग के लिए लेता रहूँगा। Thank you so much for watching this video.